नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। दोस्तों, ये हमारा Allahabad High court का सामान्य अध्ययन का टेस्ट है, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और आपके यहाँ पर पूरे हमारे 25 क्वेश्चन हैं जो कि सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं, इस टेस्ट सीरीज में काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो इस वीडियो के अंत में देखेंगे कि हमारे पिछले वीडियो में क्या कमेंट थे, क्या उनकी डिमांड थी। अगर आपके पास कोई समस्या हो तो आप भी यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा इक्यावन है। भारत के मौजूदा बंदरगाहों को आधुनिक विश्व स्तरीय बंदरगाहों में बदलने के लिए भारत सरकार द्वारा परियोजना शुरू की गई है। वो हमारी परियोजना है जो कि आपका बी नंबर है, सागरमाला। ठीक है, सागरमाला ये परियोजना स्टार्ट की गई है और ये हमारे आधुनिक विश्व स्तरीय बंदरगाहों में बदलने वाले भारत सरकार द्वारा चलाई गई एक परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस रूप में या किस दिन मनाया जाता है? तो आपका सही जवाब होगा यहाँ पर 28 फरवरी। 28 फरवरी का दिन यहाँ पर राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन थे? तो 10,000 बल्लेबाज हमारे थे जो कि अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा डी नंबर, अर्थात सुनील गावस्कर। तो सुनील गावस्कर थे जिन्होंने 10,000 रन बनाया था अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में। अगला क्वेश्चन है कि जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य सबसे कम आबादी वाला राज्य है? तो सबसे कम आबादी वाला राज्य आपका हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर अरुणाचल प्रदेश। और अरुणाचल प्रदेश हमारा सबसे कम आबादी वाला राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किसका जन्म दिन राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? आपका सही जवाब होगा ए नंबर, अर्थात स्वामी विवेकानंद है और इनका जन्मदिन राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में 12 जनवरी को मनाते हैं। ठीक है, 12 जनवरी को मनाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में मंदिर है एक पागल बाबा मंदिर। पागल बाबा मंदिर अपनी कठपुतली प्रदर्शन के लिए, प्रदर्शनी के लिए प्रसिद्ध है। तो पागल बाबा मंदिर ये हमारा कहाँ पर है? आपका सही जवाब होगा यहाँ पर बी नंबर वृंदावन में है। ठीक है, कहाँ पर है? वृंदावन में है। और वृंदावन में ही पागल बाबा मंदिर है जो अपनी कठपुतली प्रदर्शनी के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, चना मद्रा, चना मद्रा निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य का लोकप्रिय पकवान है? तो ये हमारा पकवान कहाँ का होगा? आप देखते हैं यहाँ पर सही जवाब बी नंबर है, चना मद्रा हिमाचल प्रदेश का लोकप्रिय पकवान है, अर्थात आपका बी नंबर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अगला है क्वेश्चन कह रहा है, उत्तर प्रदेश का राज्य वृक्ष क्या है? तो सबको जवाब होगा और सबको ये क्वेश्चन आता होगा कि उत्तर प्रदेश का राज्य वृक्ष है अर्थात राजकीय वृक्ष है, ये हमारा सी होगा, अर्थात जो अशोक है, अशोक ही हमारा राज्य की वृक्ष है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर दिया गया है, बौद्ध परिषद में आयोजित की गई, बौद्ध परिषद कहाँ पर आयोजित की गई थी? जहाँ बौद्ध धर्म दो संप्रदायों अर्थात हीनयान और महायान में विभाजित हो गया था। यहाँ पर बौद्ध धर्म भी हमारा दो भागों में डिवाइड हुआ था, जो कि चतुर्थ बौद्ध संगीति थी और इसी में हीनयान एवं महायान बट गया था। चतुर्थ वैद जो बौद्ध संगीति हुई थी कुंडलवन कश्मीर में हुई थी और ईस्वी की प्रथम शताब्दी में हुई थी। आपका सही जवाब हो गया यहाँ पर डी नंबर में। आपको कमेंट करके बताना है कि चौथी बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी। आपको कमेंट करके बताना है कि चौथी बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, दास वंश के किस सम्राट ने जिल्ली ए इलाही की उपाधि प्रदान की थी? तो दास वंश के किस सम्राट ने जिल्ले इलाही की उपाधि धारण की थी? तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा सी नंबर गयासुद्दीन बलबन। तो गयासुद्दीन बलबन ने जिल्ले इलाही या ईश्वर का प्रतिबिंब के रूप उपाधि धारण की थी। यहाँ पर दास वंश को गुलाम वंश के नाम से भी जानते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अंग्रेजों के शासनकाल में न्यायाधीशों के रूप में भारतीयों की नियुक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा गवर्नर जनरल उत्तरदायी था? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ए नंबर, अर्थात जो कि हमारा दिया गया है। अंग्रेजों के शासनकाल में न्यायाधीशों के रूप में भारतीयों की नियुक्ति के लिए लॉर्ड कॉर्नवालिस उत्तरदायी था। इसने भारतीय न्यायाधीशों से युक्त जिला फौजदारी अदालतों को समाप्त कर उसके स्थान पर चार भ्रमण करने वाली अदालतें, जिसमें से तीन बंगाल के लिए और एक बिहार के लिए नियुक्त की गई थी। अगला क्वेश्चन है, इलाहाबाद में अठारह सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो इलाहाबाद में जो अठारह सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो वहाँ पर लियाकत अली ने किया था। आपका बी नंबर सही होगा। तो यहाँ पर देखते हैं कि अठारह सत्तावन के विद्रोह में लियाकत अली ने किया था। इस विद्रोह को अठारह सौ अट्ठावन में कर्नल नील ने दबा दिया था। अर्थात यहाँ पर जो अंग्रेजों की तरफ से हमारी सेना, जो हमारा मुख्य था वो हमारा था कर्नल नील, ठीक है, कर्नल नील जिन्होंने अठारह सौ अट्ठावन में इस विद्रोह का यहाँ पर दबा दिया था, अर्थात खत्म कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने अपने शासनकाल में नौरोज का उत्सव समाप्त कर दिया था? तो नौरोज का उत्सव समाप्त किया था, आपका सही जवाब होगा सी नंबर, अर्थात जो अंग्रेज थे, औरंगजेब थे, तो औरंगजेब ने यहाँ पर कई हमारे ऐसे जो कि त्यौहार थे या हमारे कई प्रकार की प्रक्रियाएं थी, जैसे देख सकते हैं सिक्के पर कलमा खुदवाना, नौरोज का त्यौहार मनाना, भांग की खेती करना, गाना बजाना, झरोखा दर्शन, तुलादान आदि प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था।
यहाँ पर बात ये होता है नवरोज उत्सव किसने मनाया था? तो हमारे यहाँ पर बलबन ने स्टार्ट किया था। और यहाँ पर झरोखा दर्शन जो हमारे अकबर के समय स्टार्ट हुआ था, सभी पर प्रतिबंध लगा दिया था औरंगज़ेब ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से भारत में से कौन सी नदी पश्चिम दिशा की ओर बहती है? तो पश्चिम दिशा की ओर बहने वाली हमारी नदी कौन सी होगी? आपकी डी नंबर अर्थात जो लूनी नदी है, तो ये नदी हमारी बहती है पश्चिम दिशा में और ये हमारी जो कि राजस्थान के पास से आती है और हमारे यहाँ पर गुजरात के रण पे गायब हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वाला अंडमान एवं निकोबार के द्वीप समूह में है, वो कौन सा है? तो आपका सही जवाब होगा सी नंबर अर्थात जो बैरन है। तो बैरन हमारा यहाँ पर हमारे भारत में एक सक्रिय ज्वालामुखी है, लेकिन नारकोडम एक प्रकार का हमारा कैसा है, प्रसुप्त ज्वालामुखी है। और दो ही हमारे यहाँ पर हैं, एक है नारकोडम है और एक हमारा कौन सा है, यहाँ पर बैरल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बक्करवाल जनजाति मुख्य रूप से भारत में किस राज्य में निवास करती है? तो बक्करवाल जनजाति मुख्य रूप से भारत में निवास कहाँ करती है? आपका सही जवाब होगा बी नंबर, अर्थात जो जम्मू कश्मीर है वहाँ पर आपको बक्करवाल, गद्दी, लद्दाखी, गुज्जर आदि जनजातियाँ जम्मू कश्मीर में रहती हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत की संविधान सभा में एकमात्र मुस्लिम महिला कौन थी? तो एकमात्र मुस्लिम महिला थी, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपका सही जवाब होगा ए नंबर, बेगम एजाज रसूल। बेगम एजाज रसूल जो कि एकमात्र मुस्लिम महिला बेगम थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, स्वतंत्रता के बाद भाषाई आधार पर भारत का पहला राज्य कौन सा बनाया गया था? तो स्वतंत्रता के बाद भाषाई आधार पर बनाया गया पहला हमारा राज्य था, आपका सही जवाब होगा आंध्र प्रदेश। ठीक है, आपका सी नंबर हो गया आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा सी नंबर, अर्थात जो हीलियम है वो एक प्रकार की ग्रीन हाउस गैस नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सत्तर नंबर है कि ये चिकित्सीय उपकरण एंडोस्कोपी के सिद्धांत पर काम करता है। तो यहाँ पर एंडोस्कोपी जो होता है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? यहाँ पर आपका सही जवाब होगा सी नंबर, अर्थात हमारा पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है। हमने आपको बता दिया है कि आप जनरल साइंस के वीडियो देखते जाइए। आप जनरल साइंस के वीडियो को बिल्कुल ऐसा इग्नोर करते हैं जैसे कि आपके सिलेबस में ही ना हो। जब पेपर आएगा तो अब पेपर में आप कांप उठोगे, तब कहोगे सर नहीं अब जनरल साइंस पढ़ाइए, जनरल साइंस पढ़ाइए। तो जितने भी वीडियो हम डाल रहे हैं तो आपको पाँच दस मिनट का समय निकाल के जनरल साइंस का भी पढ़ते जाइए। नहीं बाद में ही आप कहेंगे जनरल साइंस पढ़ाइए, जनरल साइंस पढ़ाइए। यहाँ पर पहले से पढ़ा रहे हैं तो आपको समझ में नहीं आ रहा है, आप जनरल साइंस को छूते ही नहीं हैं, ऐसा लगता है कि आपके एग्जाम में आने वाली ही नहीं है। ठीक है, आपको जनरल साइंस भी कंप्लीट करना है और साथ में कंप्यूटर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर किस टीम ने आईपीएल 2017 का क्रिकेट कप जीता था? तो यहाँ पर 2017 क्रिकेट हमारे किसने, मुंबई इंडियंस ने जीता है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, चौसठवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के लिए किसको चुना गया है? तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में किसको चुना गया है? यहाँ पर सही जवाब होगा आपका सी नंबर जायरा वसीम। जायरा वसीम है जो कि चौंसठवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार में सबसे सहायक अभिनेत्री के लिए जायरा वसीम को चुना गया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है यहाँ पर। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य पश्चिम बंगाल राज्य से संबंधित है? यहाँ पर आपका होगा छऊ, जो पश्चिम बंगाल में हमारा है। यहाँ पर देखते हैं कि आपका दिया है काठी गंभीरा, ढाली जात्रा बाउल, ठीक है? और यहाँ पर दिया है मरसिया, कीर्तन, छऊ आदि लोकनृत्य हमारे पश्चिम बंगाल राज्य के हैं, ठीक है? आपको कमेंट करके बताना है कि राउफ कहाँ का है, राउफ कहाँ का है, आपको कमेंट करके बताना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि निम्नलिखित में चित्रकला के लिए कौन से प्रकार की उत्पत्ति राजस्थान में हुई है? तो राजस्थान में कौन सी चित्रकला है? तो यहाँ पर ऑप्शन दो यहाँ पर हैं और दो ऑप्शन आपके यहाँ पर हैं, तो आपका सही जवाब होगा जो आपकी चित्रशैली फाड़ है, तो फाड़ की उत्पत्ति हमारी कहाँ से हुई है? राजस्थान से हुई है। और लास्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर दिया गया है जो कि one life in not N F, ठीक है, ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पर देख सकते हैं ये पुस्तक हमारे नटवर सिंह द्वारा लिखी गई है, one life in not N F, ठीक है, ये हमारे नटवर के द्वारा लिखी गई है। तो ये टोटल हमारे रहे हैं आपके जो 25 क्वेश्चन है जीएस के। तो आप 25 क्वेश्चन देखो, हमने आपको डांटा है, इसलिए डांटा है क्योंकि हमारा फ़र्ज बनता है आपको डांटना, ठीक है। अगर हम पढ़ा रहे हैं तो आपको हर सब्जेक्ट लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि रिजल्ट लाना और आपको निर्णय देना या रिजल्ट कैसा रहेगा कैसा नहीं रहेगा वो हम पर होता है कि अगर आपको हम डांटेंगे नहीं, कौन सा सिलेबस आपको पढ़ना है, अगर पढ़ा रहे हैं तो इतना तो फ़र्ज बनता है आपको डांटना, ठीक है। तो देखो आप हर सब्जेक्ट पर कमांड रखना है और कोई भी सब्जेक्ट आपको छोड़ना नहीं है। आपकी हिंदी भी होगी, ठीक है। काफ़ी बच्चों के कमेंट आएगा, अभी देख लेते हैं, कमेंट पढ़ते हैं, फिर वहाँ पर आपको दिखाते हैं कि लोगों ने क्या क्या कमेंट किया है और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम आपको बताते हैं। यहाँ पर दिया है जमुना का नाम जो हमारे जमुना के नाम से जानते हैं, अर्थात जो ब्रह्मपुत्र नदी थी तो ब्रह्मपुत्र को यहाँ पर ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में किस नाम से जानते हैं, तो जमुना के नाम से जानते हैं। ये हमारा क्वेश्चन था, इनका सही जवाब है। और यहाँ पर दिया है इसका सिलेबस क्या रहेगा तो आप बता दीजिए। तो यहाँ पर स्टडी फॉर जॉब का आया है, तो देखो 25 क्वेश्चन आपके यहाँ पर रहेंगे हिंदी के, 25 क्वेश्चन आपके रहेंगे मैथ के, 25 क्वेश्चन आपको अंग्रेजी के रहेंगे, मतलब English हो गया, और 25 क्वेश्चन में आपके जीएस रहेंगे। और ये 25 क्वेश्चन आपके क्या रहेंगे, आपकी हिस्ट्री होगी, पॉलिटी होगी, और साथ में आपकी Giography होगी, और आपका आ, क्या बोलते हैं कि कंप्यूटर भी रहेगा। साथ में आपको यहाँ पर और क्वेश्चन मिलेंगे जो कि हमारे जनरल साइंस से रहेंगी और अदर आपकी करंट अफेयर से रहेंगे, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपके हमारे सिलेबस में है, तो आपको इतना पढ़ना पड़ेगा। जनरल साइंस, कंप्यूटर को आपको अच्छी तरह से पढ़ना है, साथ में करंट अफेयर को, ठीक है। तो ये हमारा रहा। यहाँ पर देखते हैं किन लोगों ने सही जवाब दिया। टेलीग्राम नहीं ओपन हो रहा, हमने यहाँ पर लिंक दे दिया, आप कमेंट का उसमें यहाँ पर क्लिक कर लेना। यहाँ पर और दिया गया है, कुछ बच्चों के हमारे कमेंट आए हैं, यहाँ पर दिया गया है लिंक, काफ़ी समस्या आ रही है लिंक के बारे में। और साथ में यहाँ पर दिया है जो कि अनु पटेल ने सही जवाब दिया है। और यहाँ पर दिया है जो कि क्वेश्चन था कि सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? श्रावस्ती है। और यहाँ पर साहित्य के क्षेत्र में इस बार को नहीं दिया जाएगा। और यहाँ पर दिया गया है जो कि निर्मल सिंह यादव हैं। निर्मल सिंह यादव ने कहा है कि Allahabad High court की तैयारी गाइडर बुक से करना करा रहे हैं या फिर हम लोग इससे खरीद खरीद लें। तो आप ऐसा करिए, हमने यहाँ पर गाइडर से ही तैयारी करा है, हमने आपको बता दिया था पहले ही, ये गाइडर की बुक ही है, ठीक है। और गाइडर के साथ साथ हम तीन चार बुकों का कंबाइन करके लाते हैं। पहले आप गाइडर का करिए, इसके साथ ही मैं अदर बुक भी लाएंगे, उसकी भी कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो हमने कहा कि आप सेल्फ से तैयारी करिए, लेकिन बीस मिनट के समय में कुछ हम आपको अगर बताते हैं तो गाइड भी करेंगे, कुछ ऐसे पॉइंट देंगे आपको जो हमारे तरह से आपको अच्छे ही रहेंगे, ठीक है। तो आप दोनों का इस्तेमाल करिए, अपने खुद भी सेल्फ करिए और साथ में हमारी यूट्यूब को ज्वाइन करते रहिए। और लाइव क्लासें यहाँ हमारी स्टार्ट हो रही हैं, ठीक है। निर्णय हमारा था ती-, तीस तारीख से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं शायद तीस तारीख को आपको यहाँ पर स्टार्ट भी कर देंगे, लेकिन यहाँ पर इकतीस तारीख को सब लोग मस्ती करेंगे, ए-, एक तारीख को आप मस्ती करेंगे, इस वजह से हमने क्लास को एक तारीख से रखा है ताकि किसी प्रकार की समस्या ना हो, ठीक है। लेकिन देखते हैं अगर जब हम लाइव क्लास लेंगे तीस तारीख का तो हम यहाँ पर मैसेज डाल देंगे, ठीक है। तीस और कितना, तीस और बारह दो हज़ार उन अठारह, ठीक है। यह मैसेज आपको डाल देंगे, अगर लेंगे क्लास तो डाल देंगे, आप देख लेना, ठीक है। तो टेलीग्राम से आप सभी लोग जुड़ जाइए, ठीक है। हाँ, यहाँ पर सभी लोगों को मिल नहीं रही टेलीग्राम, तो हम वहाँ पर टेलीग्राम आपको लिंक दे दे रहे हैं, आप उसको ज्वाइन कर लेना। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।